पहला फेज है, पहला चरण है और जो ये पहला चरण है इसमें करीब करीब 16.6 करोड़ के करीब वोटर्स, 1.86 करोड़ के करीब पोलिंग स्टेशंस पे, मतदान केंद्रों पे मतदान होना है। तो सब अपने अपने बाहर निकल के आए। अब आपकी जिम्मेदारी है, हमारी मेहनत पूरी हुई है, हमने बहुत मेहनत की है। अब हम समझते हैं कि हर वोटर को निकल के आना चाहिए, हर युवा को, हर महिला को, हर व्यक्ति को, ओल्ड एज, एवरीवन, सबको एक बार हमारी विनती भी है, गुहार भी है, अनुरोध भी है, अपील भी है कि सब लोग एक बार वोट देने आए और वोट देने आएंगे तो उसका जो लोकतंत्र के पर्व का जो आनंद है उसको महसूस करेंगे। जब मतदान केंद्र पर क्यू में खड़े होंगे लाइन में, तो उसमें सब प्रकार के लोग खड़े होंगे आपके साथ में, तो एक वोट की सबको बराबर की ताकत मिली हुई है।
तो देखिए, चुनाव आयोग की तरफ से भी ये कहा जा रहा है लगातार कि आप सबसे पहले आज अपना वोट कास्ट करें, बहुत जरूरी है आपका मत, और ऐसे में मतदान करने के लिए मतदान केंद्रों तक जरूर पहुंचे। मुजफ्फरनगर का रुख कर लेते हैं, विशाल पांडे हमारे साथ जुड़े हुए हैं लाइव। विशाल, अब सुबह से सात बजे से ही लोगों का भारी संख्या में पहुंचना शुरू हो चुका है। जिस इलाके में, जिस मतदान केंद्र के पास आप मौजूद हैं, वहां की क्या स्थिति है, तस्वीरों के साथ बताएं।
और देखिए, इस वक्त मैं मुजफ्फरनगर के कुटबी गांव में मौजूद हूं और ये केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान का गांव है, जहां पर वो अब से थोड़ी देर में वोट डालने पहुंचेंगे। और सुबह सात बजते ही यहां पर भी मतदान शुरू हो चुका है। सबसे पहले मैं आपको मतदान केंद्र की तस्वीर दिखाता हूं, क्योंकि पश्चिमी यूपी की आज आठ लोकसभा सीटों को लेकर मतदान हो रहा है, जिसमें एक मुजफ्फरनगर भी सीट है। सात बजे बजते ही आप देखिए लोग यहाँ पर आकर मौजूद हैं जो अपने वोट डालने का फिलहाल इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि पश्चिमी यूपी की जिन आठ सीटों पर आज ये मतदान चल रहा है, जिसमें मुजफ्फरनगर, कैराना समेत कई अन्य सीटें हैं, इन सभी सीटों को लेकर देखिए तो पिछले कई दिनों में काफी प्रचार किया गया है तमाम राजनीतिक दलों की तरफ से। और खास तौर पर क्योंकि पश्चिमी यूपी किसानों के लिए और गन्ना किसानों के लिए एक बड़ा बेल्ट माना जाता है, यहाँ का मुद्दा खेती किसानी का सबसे ज्यादा रहा है। और अगर देखा जाए तो अब जब यहाँ पर मतदान की शुरुआत हुई है तो कितने वोटिंग परसेंटेज यहाँ पर आज जाता है, इस पर सभी की निगाहें रहने वाली हैं। लेकिन ये कहा जा सकता है कि सुबह होते ही लोग मतदान केंद्रों पर पहुंच रहे हैं अपना वोट डालने के लिए और तमाम वो मुद्दे जो लगातार कैंपेनिंग के दौरान, चुनाव प्रचार के दौरान राजनीतिक दलों की तरफ से उठाए गए हैं, जनता ने उन मुद्दों को सुना है और आज जनता की बारी है और अब देखना यही होगा कि कितना वोटिंग परसेंटेज आज इन इलाकों में जाता है।
हम्म।
Zee News.